और ये बाला दो बटल ले लिए मैंने कुद के लिए कौन हो आप आप आज इन्हों ने ट्रिम्मिंग की है आज हम नहेले बाद इसे एंपू उड़कर निच्छे जा रही है मैंगी है इसका क्या मतलब है हवा में उड़ेगी है हवा में डालूंगी इसमें ऐसक्यूप्स है एवरिवान वेलकम बैक तो माई योट्यूब चैनल आई हूप कि आप सब अच्छे होंगे और मैं भी एकदम खीक हूँ तो चलो जल्दी स्टार्ट करते हैं आज का व्लोग हाँ और वीडियो स्टार्ट करने से पहले सब लोग वीडियो को लाइक कर दो और हाँ जो आज फर्स्टेम चैनल पर है फ्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बैल आइकन को भी क्लिक कर दो ताकि जब भी मैं कोई ऐसी वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिक्शन आपको शो हो जाए तो चलो जी स्टार्ट करते हैं आज का व्लोग यह चने मैंने रात के भी को के रखे थे और मुस्ट हो गए हैं के ए भी का शेब के प्रशाए जाए है ए पर दिए को कि अविणियो अब कि अपकर कंग कर दोखजाए है ऑज हो जब का यहान हें करता है मैं हमारे गर बनेगी अवाज बिंडी और यहां पर सबस्याइब पर जानें जोड़ेखों यह बन के प्रिफुल तयार हो गए हैं और बन के हैं यह देखने हैं तो बहुत अच्छे लग रहे हैं तेस्ट पता नहीं कैसा होगा और थोड़ा सा मैंने ग्रीन चिली और हरा देनिया काटा है यह मैस में डाल दूंकी लास्ट में सारे डाल देती हम इससे ना टेस्ट और ब अपने गयास बंद कर देने यह बाल इससे और अच्छी पूश्बॉआ जाती है अपको अच्छी काटी है तो इनकी मुम्मा ने इनको बहुत अच्छा सब कुछ सिखाया है तो मैं उनको थेंक्यो बलती हूं मेरी बहुत हर काम में हैल्प कर वाते हैं इसको मैं कर दोती हू बंडी बुजिया बनाएंगे हम आज और उसके लिए मुझे रखनी है कडाई और करनी है गयास डालना है तेल हाँ मुझे पना ही ज्यादा नहीं अल्दी बनाना है और चौलो जी मैं इसको बना लेती हूं तो बंडी में मैंने सब डाल दिया एक्छी बंडी में मैं कुछ दाल की हूं ज्यादा से ज़दा अन्यान आज मैंने वह बी भी डाला है तेल डाल दी इसके बाद हल्दी लाग मिच नमक पास तो इसको अच्छी से रोस्ट कर लिया अच्छी पका लिए और चुए जब भी बनाना है आप अब निकर नहीं कर लेगर और इसकी खतम हो जाए सब्सक्राइब को अब देखो बिंडी बुजी, भी मेरा बनके रिडी हो गया अब देखो इसमें जो लेसे थे बो ख़तम हो गी हैं ऐसे इसको मतलब open में पकाते हैं, कवर नहीं करते हैं, मुझे नहीं पता थी चीज को नहीं पता होगी, पहले नहीं पता थी, मतलब अभी कुछ साल पहले पता चली है मुझे, तो बस मैं चुछा आपको भी बता दू और यहां पे मैं बना रही हूं अज पूरियां, तो पू पूरियां और कुलोंजी है, यह मैस में डालोंगी, इससे यह हल्दी रहेगी, और थोड़ा सा ओईल, बस इतना सा, अब फड़ाव डाल दो, बस अब इसको नहीं प्रॉपर पूरे ओईल को और यह सब मिक्स करना है पहले, इसको बोलते मोनी लगाना, तो यह पूरि में से पहले ऐसे करते हैं, उसके बाद इस आटे को नॉम्मल आटे की तरह ही गुन देंगे, तो बस यह प्रॉसस होता है, बस जो हम पूरि में करते हैं, इससे आपकी पूरि बहुत एक्दम क्रिस्पी क्रिस्पी और क्रंच होता है ना जो पूरि में, तो वह आता है, और यह ऐस बस ऐसे मुठी बननी चाहिए बहले ही वो मुठी टूट जाए तो मतलब मूनी आपकी जो है वो लग गई है तो सारे आटे को मैं एक बार इससे मिक्स कर लूगी आपको बस ये चेक करना है मुठी बन रही है बहले ही बाद में टूट जाए ऐसा कुछ भी नहीं है बस ऐसे ही सीख तो यह आपको बता रही है जो मुझे पता है आपको कुछ लोग अलग के साबनाते हैं थो मजे नहीं बता हमारे गर में तो ऐसे ही बनता तो बस अब इसको मैं पानी से गुन दूँग는 एक बार मुनी मैंने लगा दी और बाक्की आटा मेरे हजबन गुनिंगे और फिर इसके आद हम पूरिया बनाएंगे कौन हो आप आप आज उन्हों ने ट्रिम्मिंग की एप आज आज हो नहीं ले बादी सेंबू उसे और आज थोड़े अच्छे लग रहे है थोड़े नहीं जाद अच्छे लग रहे हैं आपने स्ट्राइल मारेंगे तो हम यहाँ पे बनाएंगे पूरी हमने पूरी के लिए तेल-गरम करने रख दिया है और यह आटा भी बन के रेटी हो गया है और अभी हम बेलेंगे और बनाएंगे पोड़ी, हाँ मैं इसे बेल देखे, तो साफ कोती है ना मेरे स्लाइब पोड़ी, क्या, वो उदे टांगी है अब, इतनी इतनी हमने, आज अधने पोड़ी है, यह सर्सो के तेर में बनते हैं रिफाइन में, यह पदा नहीं कि इसमें बनते हैं रिफाइन में अधने में, लेकिन अधनी सर्सो के डाल दीक है और मैं लाइफ में फस्स टाइम बूड़ी बना रही हूं, लेकिन मज़ा मैं बनाती हूं ममा के साथ, लेकिन यह बेल ने वादा ऐसा पर अधनी है, फड़ा सब देल लगा दीजे, हाँ लगाया तेल, और लगाया तेल, और आटे नहीं परते हैं, पूरी में, पसा है मुझे, तो आटे की उदेर वादा वो ऐसे नहीं लगता है, जैसे वो काटी एगा ना उसके बाद थोड़ा थोड़ा तेल उस पर देना होता है, यह उतना अधनी तेज में होती है, तो मैं आटे जूर अधने शोर से गंदवाती आटे के साथ नहीं है, तो मैं बेल दे रहा हूँ, आप ठान दीजिए, थैंक यू, गुड़ वोई, गाइस, मेरे आथ काहल देखते हो, मैंना सबसी कोई भी बना लेती हूँ, फुलके बनाने में जो बड़ी दिक्कत आती है, और पूरियां तो फुलके से चोटी हैं, पर राज उने मिला कोई ने इसके भी डेस्टी होती है, मेरी हालत देखते हुए, ये दोने मेरी हैल्फ कर रहे हैं, ये वाली उतने ने पूली, नेक्स से बूली है, देखते हैं, अगली पूलती हैं नहीं, टरन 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 टरन, पूल रही है, क्योंकि उन्प में से किसी को भूप नहीं है अगर बुफ नहीं हो न तो फूलती नहीं है हाँ अगर जादा बुफ हो तो फिर खूलती है अगर अदर मेने काले-काले बड़े काले है देख रहे है ना यहां पिर मैंने यह जादा डाल दी है काले और यह अच्छा है अच्छा फिर भी ठीक है अब गर वालों की जर्दान तो नहीं बना सकते हूं लेकिन फिर प्राई कर रहे हैं विशन गर्मी को देखते हुए हम बना रहे हैं गुलु कॉंडी वाला विशन रुआ भी अप्सा इसमें हम डालेंगे गुलु कॉंडी और इसमें मैं डाल दिया रुपसा और फिर मैं इसको शेक कर लूंगे अच्छे से अगा कि शेक कर दो कि अनिश्श कौंदे ना एक है स्पून देना अनिश्श पिछे से कुंसा कोई भी किया होता है कुंसा है तो इस बेहम लोग कितने लोग है हम लोग एक दू दिन सरा 5 लोग है昂 तो मैं ढलोंगी एक दो, सेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, दो एक्स्ट्रा, ग्यारा और बार, ठीक है, इसको मैं बंद करते हैं, इसमे, ऐसको मैं बंद करते हैं, इसमे, ऐसको मैं बंद करोंगी, वो है, मिल्क, बस इतना है, और फिर इसको मैं बंद करके, अच्छे से मिक्स, मिक्स कर लूँ, शर्बत बंद के रेडी हो गया है, मैं सब को साब कर देती हूँ, जाए है, जाए है, जाए है, जाए हो, अग्तीस के बाद है, पिकर बने, चैन कर पखेर बद बेची, आपी ले लो, जाने जहां भी हो, उसे मुझा आयाएगा, तुरिया सक्नावा खाना खाके मैं सु गई थी और मेरे हज़गणा भी तक सुए हुए है और वहाँ पे हमारे गर में जो लोग आए है मार आजाती है, वो फोल न्यूस कर रहे है और अब मैं चाय बनाती हूँ अनिस अनीस चाय पिनी है वे अनीस, अनीस चाय पिलोगे इस बात इस घर के खास बात है यहाँ पे सब लोग मलूपकोई भी चाय के लिए बनाने करता है तो इसलिए इस अच्छी चीज है जाए भर बधार हम थे चाहीं. यह दूदध, और हम बनाएंगे चाहे. बड़का भी बारी मेरे चाही होती है पत्ति, चीनी, दूद्ध, एंद इलाइची, टोक मैं इलाइची चिलाती हूं और ये इलाइची और मेरे फेवरिट तुलसी बत्ता तो वह में लियाती हूं बहर से, ताजे ताजे बनाती हूं हो जाओन सो फ्रेंड्स, जब तीन लोगों की चाही बिनानी है तो इतना सा पानी लेना है ठीक है और पत्ती लेनी है अच्छा पानी को गरम होने देना वाले ठीक है पानी अच्छे से मेरा खोल रहा है देख सकते हो आप उसके बाद एक चम्मच चीनी भरके यह पत्ती बरके दो चम्मच एंड इतनी से एक्स्ट्रा ठीक है यह हो गई चाय पत्ती और चीनी इतनी ने डालनी है हमें एक ते दो ते इनी सारी और चलो जी जो तिसरा इनी सारी मेरे लिए इन दोनों के लिए पूरा बुरा बुरा चम्मच में डाल दी है कलर भी आजाया दिखना में तभी और इलाइची जो है सिर्फ एक डालनी है दोस्तों बहुत महनी है यह इतनी सी लाइची ना मैं असी रपकी लाइग तो एक की डालनी है दोनी पानिया पड़ यह ए वड़ दी जा दी उड़कर निचे जारी है मंगी कि अवामेडेगी ढख, मैं अपलाइक क्या अवहा हुआ है कि अभी आहिए एक प्राइट। मैं हरी मैं लएची विज वाली यूद्ध जए दाल दोगकल बार देना है तोगकड़े लास्ट में और आप इसको अच्छे से एक उबालान देना और चाय हमारी बनके रेडियो चाही की बस फिर एक साइड मैंने चाय बिनाने रख दी थी और दूसरी साइड तो पहर के कुछ बर्तन पड़े थे तो जो हम लोग खाना खाते ना प्लेट्स वगरा तो सब लोग अपनी साथ साथ ही साफ कर देते हैं हां कुछ कुछ एक दो बचकी होते हैं बर्तन तो फिर मैं शाम में चाय बनाते टाइम चाय रखके बर्तन साफ कर देते हैं देखो मेरे बर्तन भी हो गए तो यहां मेरे बड़त बूरे साफ होगे और यहां चाय भी बन गई चलो जब चाय डाल देते हैं इनके लिए अभी अभी हम बजार से उके आरहे हैं तो मैंने कुछ शॉपिंग करी है कि में आणने करवा रहते हैं फ्रक्राइश व मैं अचाय यहां तो है रहे हैं रास्ते बि मिल रहा था में शॉपिंग अचाय मेन शॉपिंग मैंने को मैं कि खाती हूं मैं लिये साडियां, क्या हमारे वहां क्या होता है, जब करवा चोथ बनाते हैं, जैसे हम लोग वहां पर करवा चोथ करते हैं, जैसे यह लोग बट सावित्री करते हैं, तो हमारे में क्या होता है, जैसे शादी के फिर्स्ट एर में अगर करवा चोथ आती है, तो सास को देते यह बेया और सूडे देतिह तो इधर गठ साभित्री है ममा अग्ए को एपा की जिए लिए लिए विएarks नाणी माएं जास देति साभिया नही घो थे मैं तब साघ़ा टिखाते हैं यह मैने साड़े लिए इसाइं मुझे अअच्छी लिए पहनती भी नहीं है वैसी अएंगे पहनने के लिए उफिस भी जाती हैं अच्छाा किना इसमें काम हैं और यह बहुत इंच्छा लगा चुबने वाला यहाँ इसमें गर्मी लगई यह ऐसा फैब्रिक नहीं है तो मुझे अच्छी लगिए उनके लिए थोड़ी सी खोल के दिखाती हूं ज़्यादा नी खोल इंगी जैसे पैक की यह बैसी हो सकता है मैं से पैक हो भी ना तो दिखाती हूं ने अंकल ने इसका बॉडर भी पैकर दो यह लगता है यह ना है इस बहुत अच्छी लगती है मतलब मैंने लेक के देखी थी दुकान में तो मुझे तो बहुत प्यारी लगी थी बहुत अच्छी साड़ी है यह तो यह साड़ी मैंने ममा के लिए है मेरी साच ममा के लिए और यह साड़ी नंबर टू मैंने लिए है नानी ममा के लिए और यह एकदम कॉटन की साड़ी और वो इसी तरह की कॉटन की साड़ी हैं ही पैनती है तो हो सकता है उनको अच्छी लगे मुझे तो बहुत पसंद आई यह भी लेकर देखी दुकान में हां सूट कर रही थी तो फिर मैंने ले ली तो इसका बॉडर दिखाती हूं मैं आपको यह मतल बहुत निकलवारी थी मैं मुझे चाहिए थी कि वो लोग डेली भी पहन सके और कहीं फंक्शन में भी पहन सके एक दो बार उसके बार डेली पहन ले तो यह एक दम प्यारा वाला कॉटन है अराम से नानीमा पहन सकती है इसको अब कि यह इतनी वीडियो में इतनी अच्छी है शारी नहीं लग लिए असली में तो बहुत प्यारी है कtycznie एक और दिखाती हूँ मा पो एक साड़ी मैंने ले है nानीमा की बहन है मॉसी उनके लिए इसी तरह की साड़ी पहनती है तो उनके लिए उनके इससाब की साड़ी ले ले ली वह ऐसी पहनती है तो इसी स्थेटि कियो, मैं आज क्या क्या शॉपिंग करिया है और यह बाला बठा लेलिया! कृशो कितने हैनो, गॉफान! चलब मुझे लोग को सप्ण हों! मैं इस मैंद्रॉपीस का लिया, बहुत अस्ता है और यह इसकी our quality से तिकने बाला बठा है I am really favorite품度 as well के लिए फिर मिलेंगा इस इंटरेस्टिंग से लोग के साथ अब तक के लिए रखें अपना बहुत बहुत ख्यान लव यू ओल गाइज बाइज बाइज